अस्सलाम वालेकुम student, welcome to the base academy. आज हम पढ़ेंगे नाइन्थ क्लास की फ़िज़िक्स का चैप्टर नंबर वन, जिसका टॉपिक है vernier caliper. तो सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन को देखते हैं। डेफिनेशन क्या है? An instrument used to measure small length such as internal और एक्सटर्नल डायमीटर और length of a cylinder etc, this is known as vernier caliper. Mean ये है कि अगर आपके पास कोई भी बॉडी है या कोई भी सिलेंडर है जिसका आप एक्सटर्नल और इंटरनल डायमीटर फाइंड करना चाहते हैं, तो उसके लिए जो instrument यूज़ करेंगे उस instrument को आप नाम क्या देंगे जी? Vernier caliper. तो vernier caliper की अगर मैं पार्ट्स की बात करूं तो vernier caliper के मेन यहाँ पे पार्ट्स जो है, it consist of two jaws. सबसे पहले आपको याद होना चाहिए कि ये क्या है, इसमें दो जाज आएंगे आपके। One is movable jaw and another is non movable jaw. अब इसमें तो जो दो दो जो दो जाज होंगे उनमें से एक आपका मूवेबल होगा, यानी वो फिक्स होगा अपनी पोजीशन पे, और जो दूसरा होगा वो उस फिक्स जा के ऊपर मूव कर रहा होगा। एज शोन इन फिगर, मैं फिगर आपको एक्सप्लेन करता हूँ तो उसमें देखिएगा ज़रा। अब नंबर ऑफ स्केल्स की अगर बात की जाए तो vernier caliper के अंदर दो स्केल्स हैं। एक स्केल को हम कहते हैं main scale and second is known as vernier scale. Main scale जो होता है ये आपका फिक्स जा के ऊपर होता है, और जो vernier scale होता है ये आपका वो जो मूवेबल जा है उस स्केल को आप कहेंगे vernier scale. Main scale के ऊपर क्या होता है, it has centimetre and millimetre marks on it. अब ये जो आपका ये डायग्राम को देखें अगर यहाँ पे, ये वाला जो आपका फिक्स जा है जो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, this is fix जा, ये आपका main scale है। इसके ऊपर क्या नज़र आ रहा है आपको? सेंटीमीटर्स नज़र आ रहे हैं और मिलीमीटर्स आ रहे हैं। अब उसके बाद ये वाला जो आपका मूवेबल जा है, इस मूवेबल जा को हम कह सकते हैं vernier scale. This is vernier scale. ये इसके ऊपर आपकी अपनी सहूलत के मुताबिक आप इसको जहाँ चाहे सिलेंडर की थिकनेस के मुताबिक आप इसको मूव करवा सकते हैं। अब यहाँ पे कोई भी सिलेंडर रखेंगे आप जिसकी आपको मेजरमेंट फाइंड करना होगी। अब least count की अगर हम बात करें तो इसका least count क्या होता है? least count बेटा जी याद रखना आपने, किसी भी vernier scale का वो मिनिमम वैल्यू, कम से कम वैल्यू जिसको हम उससे मेजर कर सकते हैं, वो उसकी क्या कहलाएगी? least count कहलाएगा। तो least count का फार्मूला ये है, smallest reading on main scale. ये वाला जो आपका main scale है, इस main scale की जो स्मॉलेस्ट रीडिंग है, जो सबसे कम रीडिंग है, उस रीडिंग को आपने क्या करना है, डिवाइड करवा देना number of divisions on vernier scale. ये वाला जो आपका vernier scale है इसकी डिवीजन्स के ऊपर आपने उसको डिवाइड करवा देना है। और अगर मैं आपको बता दूं कि vernier scale की डिवीजन कितनी होती है, it has ten divisions over it. इस यहाँ पे आपके पास टेन डिवीजन्स होंगी। उन टेन डिवीजन में से हर डिवीजन जो होगी वो ज़ीरो पॉइंट नाइन मिलीमीटर की होगी।
अब अगर आपने least count किसी भी vernier scale का फाइंड करना है तो आप ये सिंपली फार्मूला लगाएंगे, smallest reading on main scale divided by number of divisions on vernier scale. अब वन होता है मिलीमीटर, यानी जो लीस्ट वैल्यू है किसी भी main scale की वन मिलीमीटर, और नंबर ऑफ डिवीजन जो होती हैं वो टेन होती है, तो वन डिवाइडेड बाय अगर हम टेन करेंगे तो zero point one millimetre and this is the least count of vernier caliper. और अगर इसको सेंटीमीटर में आप कन्वर्ट करना चाहते हैं तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन सेंटीमीटर आ जाएगी आपकी least count. अब देखें कोई भी आपके पास vernier caliper है, अब vernier caliper की अगर आप चाहते हैं कि उसकी रीडिंग जो है या उसकी जो वैल्यू है वो एग्जैक्ट आपको दे, तो फिर उसके लिए आपको उसका एरर चेक करना है कि क्या जो instrument हम यूज़ कर रहे हैं उस instrument के अंदर कोई एरर तो नहीं है। इस मीन एरर क्या है कि अगर हम क्या करते हैं कि ये वाला ये ज़ीरो है, let's suppose main scale का ज़ीरो, और सिमिलरली ये वाला ज़ीरो किसका है जी, vernier scale का ज़ीरो। अगर तो हम इसको यहाँ पे ला के मिला देते हैं, अगर vernier scale का ज़ीरो और main scale का ज़ीरो आपस में कोइंसाइड नहीं कर रहे, मतलब ये बिल्कुल फिक्स या कोइंसाइड नहीं हो रहे, तो इस मीन इस instrument के अंदर एरर मौजूद है, जिस एरर को हम क्या कहते हैं, ज़ीरो एरर। अब इस this error may be of two types, positive zero error and negative zero error. Positive zero error कब होगा और नेगेटिव ज़ीरो एरर कब होगा, ये देखें। अगर मैं आपको बताऊं यहाँ पे let's suppose ये हमारा क्या है, main scale वाला ज़ीरो है, ये हमारा main scale वाला अगर ज़ीरो है और उसके ऊपर vernier scale वाला ज़ीरो, अगर ये vernier scale का ज़ीरो main scale के ज़ीरो के राइट साइड पे आ रहा है, जो vernier scale वाला ज़ीरो है वो main scale के ज़ीरो से क्या आ रहा है, राइट साइड पे आ रहा है, कोइंसाइड नहीं हो रहा, राइट साइड पे आ रहा है, तो इस मीन इस एरर को कहेंगे पॉजिटिव ज़ीरो एरर। और अगर नेगेटिव ज़ीरो एरर की बात करेंगे तो क्या होगा कि जो आपका vernier scale का ज़ीरो होगा वो main scale के ज़ीरो से क्या हो जाएगा, लेफ्ट साइड पे आएगा। अगर आपका vernier scale का ज़ीरो main scale ज़ीरो से लेफ्ट साइड पे आ रहा है तो this error is known as negative zero error. अब इस ज़ीरो एरर को अगर आप ख़त्म करना चाहते हैं तो ज़ाहिर सी बात है आप क्या करेंगे, आप उसका main scale का ज़ीरो और vernier scale का ज़ीरो उसको कोइंसाइड कर देंगे। जब वो बिल्कुल कोइंसाइड हो जाएगा तो वो आपका ज़ीरो करेक्शन हो जाएगी और फिर वो आपको करेक्ट वैल्यू देगा किसी भी सिलेंडर की जो आप उससे फाइंड करना चाह रहे हैं। अब फार्मूला ये है कि अगर how to find diameter of a solid cylinder, अगर हमें कोई भी सॉलिड सिलेंडर दिया गया है उसका डायामीटर फाइंड करना है तो आप कैसे करेंगे। Let's suppose मेरे पास ये बॉल मार्कर है, मैं इसका कैप लेता हूँ, इसका मुझे क्या करना है जी, डायामीटर फाइंड करना है। तो अगर मैं इसका डायामीटर फाइंड करना चाहता हूँ तो मैं क्या करूँगा, सिंपली जो हमारा vernier scale है उस vernier scale के जाज के दरमियान इसको फिक्स करूँगा। फिक्स करने से क्या होगा कि मुझे इसका डायमीटर इजीली फाइंड हो जाएगा। उसके लिए फार्मूला यूज़ करना पड़ेगा मुझे। फार्मूला ये है कि diameter is equal to main scale reading plus number of division of vernier scale multiply least count. ये फार्मूला आप लगा के किसी भी सिलेंडर का डायमीटर इजीली फाइंड कर सकते हैं। तो आज का हमारा लेक्चर यहीं तक था, मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में।